क्लास सवंत हिंदी थर्ड लांग्वेज चाप्टर फोर मैं भी नाम कमाता इस पाट के क्वेश एंसर प्रश्ण एक बालक रोज रोज कौन सी खबरे सुनता उतर बालक रोज रोज सीमा की खबरे सुनता था प्रश्ण एक बालक रोज रोज कौन सी खबरे सुनता था उतर बालक रोज रोज सीमा की खबरे सुनता था प्रश्ण दो बालक अपने हाथ में क्या लेना चाहता था चाहता है उत्तर बालक अपने हाथ में बंदुक लेना चाहता है प्रश्ण दो बालक अपने हाथ में क्या लेना चाहता है उत्तर बालक अपने हाथ में बंदुक लेना चाहता है प्रश्न तीन, बालक किसमें भरती होना चाहता है? उतर, बालक बड़ी फाउज में भरती होना चाहता है? प्रश्न तीन, बालक किसमें भरती होना चाहता है? उतर, बालक बड़ी फाउज में भरती होना चाहता है? प्रश्न चार, मा कब खुश होती है? प्रश्न चार, मा कब खुश होती है? उतर, मा सब खुश होती है, तब खुश होती है जबकि अपना बेटा राष्टपती से पुरुसकार प्राप्त करता है? प्रश्न पाँच, बालक कैसे बड़ा होना चाहता है? उतर, बालक जटपट से बड़ा होना चाहता है? प्रश्न चार, पाँच, बालक कैसे बड़ा होना चाहता है? उतर, बालक जटपट से बड़ा होना चाहता है? दो, तीन वाक्यों में उतर लिखो प्रश्न पाँच, बालक का मन क्यों मसोस कर रह जाता है? उतर, बालक रोज सीमा की खबरे सुनता था, वहाँ भी फौज में भरती होकर, बंदुक हाथ में देश के लिए सीमा में भरती होकर, शत्रों से लड़ना चाहता है? राष्टपती से पुरस्कार पाना चाहता है, किन्तु हाँ अभी नन्ना सा बच्चा है, छोटा बच्चा है, होने के कारण उपर्युक्त कोई कार्य न कर पाता, इसलिए वह मौसोस कर रह जाता प्रश्ण दो, अगर बालक छोटा नहीं होता, तो क्या करता था? प्रश्ण दो, अगर बालक छोटा नहीं होता, तो क्या करता था? प्रश्ण दो, अगर बालक छोटा नहीं होता, तो हाथ में बंदुक लेकर देश की सीमा पर खड़ा हो जाता, शत्रों के देश की शत्रों से देश की रक्षा करना कर नाम कमाता प्रश्ण दो, अगर बालक छोटा नहीं होता, तो हाथ में बंदुक लेकर देश की सीमा पर खड़ा हो जाता, शत्रों से देश की रक्षा कर नाम कमाता प्रश्नतीन बालक जटपट बड़ा होकर क्या करना चाता है राष्ट पती से प्रस्का प्राप्त करता इससे मा भी खुश देख पाता है यससे मा को भी खुश देख पाता तीन जोड़कर लिखीए रोज-्रोज सीमा की खबरे दो अगर न होता छोटा बच्चा तीन जटपट होकर बड़े फोज में चार मा कितनी खुश होती जब मैं इन शब्दों के लिए अन्यवचन रूप लिखिए खबर खबरे लड़का लड़के हाथ हाथे पुरसकार पुरसकारे इन शब्दों के लिए विलोम शब्द लिखिए बड़ा छोटा एक अनिक सुख दुख पाना खोना दुरुप्त शब्दों के पड़ो और लिखिए उदार के अधसा रोज रोज धीरे धीरे जल्दी जल्दी पल पल सुन सुनकर मूस मूसकर समनार्थ शब्द लिखिए उदार के लड़का बच्चा खुश संतोष पुरस्कार इनाम प्रसस्ती पुरस्कार इनाम प्रसस्ती फाउज सेना रोज प्रती दिन खबर समाचार बिना बारा खड़ी वाले बिना मात्रा वाले कुछ शब्द लिखिए रशनात्मत अव्यक्त चितर दिखिए और दिये गए शब्दों की साहता से वाक्य पूरा कीजिए सपेद तीन सपेद तीन सलाम चक्र तिरंगा केसरी हरा यह तिरंगा जंडा है इसमें तीन रंग हैं सबसे उपर केसरी रंग है बीच में सपेद रंग है और सबसे नीचे हरा रंग है बीच वाली पटी पर एक चक्र है हम तिरंगे जंडे को सलाम करते हैं मैं भी नाम कमाता समरीन हिंदी एक छोटे बच्चे ने सीमा में साइनिक की सहास खता सुनी थी उसमें भी बंदुक लेकर फाउज में भरती होने और राष्टपदी से पुरस्कार पाने की इच्छा हुई प्रस्तुत कविता में इसका सुन्दर वड़न है यह कविता सचमुच बच्चों के लिए प्रेणदायक है एक बच्चा हर रोज सीमा की खबरे यानि साइनिक सीमा में किस तरह बाददुरी दिखा रहे हैं इसके नारे में सुनता और वह मन ही मन दुकी होता क्यूंकि अगर मैं छोटा बच्चा न होता तो मैं भी हाथ में बंदुक लेकर हाथ में मैं भी खुद सीमा पर लड़ने जाता शत्रों को मार कर मैं भी नाम कमाना चाता वह सुचता की चटपट मैं बड़ा होकर फोज में बरती हो जाऊं शत्रों से लड़ा तब मुझे भी राष्टपती से पुरसकार और औरों से बड़ा सा पुरसकार मिलेगा तब मुझे भी राष्टपती से और राष्टपती से और से बड़ा पुरसकार मिलेगा इसे देखकर मेरी माँ कितनी खुश हो जाती जब की मैं भी नाम कमाता इसे रसे और फसे हे और फे ळाम क such a तुर बचाश कितनी कितनी थे बाुच şey नहीं रसे पर